तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे 1UI 5.1.1 के बारे में ये 1UI का next version है दोस्तों और इसमें काफी सारे नए features आने वाले हैं तो आज के इस वीडियो के अंदर detail में बात करेंगे 1UI 5.1.1 update के बारे में जानेंगे कि क्या कुछ नए features और changes होने वाले हैं और कौन-कौन से devices eligible है 1UI 5.1.1 के लिए सारी जानकारी आज के इस वीडियो के अंदर मैं देने वाला हूँ तो वीडियो को अंतर तक देखेगा और लाइक कर दिजेगा इस वीडियो को लाइक टारेट हमने रखते है 95 लाइक पंचान में लाइक आप लोग कंप्लीट कर दि तो यहां पर बताए जारा कि Samsung Health जो अप्लिकेशन है उसमें ने फीचर आने वाले हैं Health के रिलेटर दोस्तों Samsung Disk है उसको इंप्रूफ करेगा Samsung One UI 5.1.1 अपडेट में बैसिकली जो टैबलेट्स और फोल्डेवल डिवाइसेस हैं उनको कमफर्टेवल करेगा और भी नए फीचर और इंप्रूब्मेंट्स करेगा Samsung Disk में इसके अलाबा आलवें जॉन डिस्प्ले में कुछ नए फीचर एड करने वाला है और नए विजुट्स एड करेगा और यह जो अपडेट है सभी फोल्डेवल डिवाइसेस में देखने को मिलेगा यहां पर है Z Fold 45G, Z Fold 35G, Z Fold 25G, Z Flip 45G, Z Flip 35G, Z Flip 5G, Z Flip LTE तो इन 7 डिवाइसेस में हमें 1UI 5.1.1 देखने को मिलेगा दोस्तों बैसिकली जो 1UI 5.1.1 का अपडेट है वो इस्पेसिली डिजाइन रहेगा Samsung के फोल्डेवल डिवाइसेस के लिए और बहुत ही जल 1UI 5.1.1 रिलीज भी होने वाला है सबसे पहले यह हमें और टॉप है Samsung ने Z Fold 4 और Z Flip 4 के साथ तो देखते हैं कब तक आता है बताया जा रहा है कि July तक जो है वो वनी 5.1.1 आने वाला है तो जैसे ही और भी गर कोई न्यू जाती है या फिर अपडेट आता है तो आपको मेरे चैनल पर इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी तो चैनल को सब सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देचेगा मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जैहिंद वंदे मात्रम